दोस्तों rrb ntpc स्नातक और गैर स्नातक स्तरीय का जो कि पिछला बार एग्जाम हुआ था सी बी टी 1, उसका दोस्तों ये पेपर है 31/1/2021 का। तो दोस्तों daily P Y Q previous year question daily upload किया जाता है और डेली वीडियो देखने के लिए सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि दोस्तों जिससे आपको पता चलेगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछा जाता है और आपका तैयारी कितना है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। डेली वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसमें कि, अ, दोस्तों 52 क्वेश्चन अपलोड कर दिए हैं। 53 से स्टार्ट करते हैं। देखिए, जैसे कि उस शब्द का चयन करें जो निम्नलिखित समूह से संबंधित नहीं है। आपको बताना है दोस्तों, ये मिर्च है, जीरा, सिल्मा, शिमला मिर्च और इलायची, ये चारों में से कौन सा एक अलग है जो संबंध नहीं है। तो इसका दोस्तों जो है ना ऑप्शन नंबर सी है शिमला मिर्च। शिमला मिर्च जो है ना एक अलग है, ये तीन सेम है, जैसे कि जीरा हो गया, इलायची हो गया और ये मिर्च हो गया। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 54 है कि 2019 में नीति आयोग द्वारा जारी एसडीजी इंडिया सूचकांक कहते कि शीर्ष प्रदान द-, प-, दर, शीर्ष प्रदर्शन करने वाले राज्य कौन से हैं? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी है केरल और हिमाचल प्रदेश। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 55 है। देखिए जॉन जीन से आयु में दोगुना बड़ा है, 3 वर्ष बाद उनकी आयु का जो 66 वर्ष होगा, तो जीन और जॉन की वर्तमान आयु कितनी है? देखिए जॉन जो है दोस्तों क्या है, जॉन जीन से क्या है, जीन से आयु में 2 वर्ष बड़ा है जीन से, तो जीन कि, जीन कितना है दोस्तों एक्स, ये कितना है 2 गुना बड़ा है यानी टू एक्स हो गया। अब बोल रहा है कि 3 वर्ष के बाद उनकी आयु का जो, तो यानी दोस्तों इसमें भी 3 जोड़ देंगे और इसका भी सेम में एज बढ़ेगा दोस्तों, इसका भी 3 इसका भी 3, तो दोनों को जो कितना हो जाएगा दोस्तों 66, जो कि 3 वर्ष के बाद उनकी आयु का जो कितना हो जाए 66। तो दोस्तों एक्स का मान निकाल लीजिए, उसके बाद जॉन का भी निकल जाएगा और जिन का भी निकल जाएगा। इसका correct answer option number A आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 56 है कि तमिलनाडु के निम्नलिखित में से किस शहर को 2019 में हल्दी की खेती के लिए भौगोलिक पहचान टैग प्रदान किया गया? करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी आएगा, इरोड, इरोड है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा महाराष्ट्र का लोक नृत्य है? तो दोस्तों महाराष्ट्र का कौन सा लोक नृत्य है? Option number D Lavani. Lavani जो है दोस्तों महाराष्ट्र का लोक नृत्य है। बिहू कहाँ का है दोस्तों? असम का है। बिहू कहाँ का है? असम का। मांडो कहाँ का है दोस्तों? गोवा का।
मांगो, मांडो कहाँ का है दोस्तों? गोवा का। बाउल पश्चिम बंगाल का। क्या है दोस्तों? पश्चिम बंगाल का। यात्रा भी पश्चिम बंगाल का है। तो दोस्तों आप लोग देख लीजिए, लवणी कहाँ का लोक नृत्य है? महाराष्ट्र का। बिहू कहाँ का? असम का। मांडो कहाँ है? गोवा का। और बाउल कहाँ है? पश्चिम बंगाल का। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58 है दोस्तों। दिया गया है कि नीचे दी गई आकृति में त्रिभुज त्रिभुज ग्रीन टी टी पीने वाले लोगों को, वृत्त काफ़ी कॉफ़ी पीने वाले लोगों को और आयत दूध पीने वाले लोगों को निरूपित करता है। तो कितने लोग ग्रीन टी कॉफ़ी दोनों पीना पसंद करते हैं? तो दोस्तों इसका आंसर जो है ना कमेंट बॉक्स में देना है। 58 का, 58 का दोस्तों कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए 59 क्वेश्चन है दोस्तों, दिया गया है कि क्रय मूल्य पर कितने प्रतिशत लाभ विक्रय मूल्य पर 20% के लाभ के बराबर है। तो देखिए दोस्तों ये कि पूछा बोला गया है कि विक्रय मूल्य पर 20% के लाभ के बराबर है, तो 20% को फ्रैक्शन तोड़ेंगे यानी एक बटा कितना हो गया 5। ये बोल रहा है कि विक्रय मूल्य पर, ये दोस्तों ये विक्रय मूल्य हो गया, लाभ कितना एक, पाँच पर एक लाभ हो रहा है, तो पूछ कितना हो गया दोस्तों, अगर पाँच रुपये में बेचा गया एक रुपये का लाभ तो कितना हो गया चार, चार रुपया क्रय मूल्य हो गया। अब बोला है क्रय मूल्य पर कितने प्रतिशत का लाभ हुआ, माने ये चार पर कितना प्रतिशत का, कि ये लाभ कितना है दोस्तों एक, क्रय मूल्य कितना है चार इंटू हंड्रेड कर देंगे, कितना हो जाएगा पच्चीस परसेंट। तो दोस्तों इसका correct answer option number C आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी है। खाली स्थान एक सामान्य शब्द है जो इंटरनेट एवं वर्ल्ड वाइड वेब की सभी विधिक एवं नियामक पहलुओं को संदर्भित करता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है साइबर लॉ। चलिए अगला क्वेश्चन है, किसने दो इक्कीस अक्टूबर 1943 को आज़ाद हिंद फौज की अस्थायी सरकार को गठन की घोषणा की थी? तो दोस्तों अस्थायी सरकार के गठन की घोषणा किसने की? तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों option number D Subhash Chandra Bose ने 1943 में आज़ाद हिंद की सरकार के गठन की थी, आज़ाद हिंद सरकार की। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 62 है कि राजीव महर्षि को 2020 से 2023 तक की अवधि के लिए किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन का बाह्य लेखा परीक्षक चुना गया? Option number A W H O, World Health Organization. चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 63 है कि एक बटा चार और एक बटा दो के मध्य भी एक परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों जो कि मध्य माध्य जो कि माध्य की एक परिमेय संख्या क्या दोस्तों, इसका माध्य का परिमेय संख्या यानी एक बटा चार प्लस एक बटा दो, इसका माध्य यानी बटा में टू कर देंगे, दोनों को जोड़ के हल करेंगे, परिमेय संख्या आ जाएगा। Correct answer option number D आएगा, कितना तीन बटा चार। क्योंकि दोस्तों माध्य कैसे निकालते हैं, जितना संख्या दिया है उसको जोड़ बाटा जितनी संख्या है उतना सा भागा कर देंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 64 है इनमें से कौन सा भारतीय शहर मर्सर द्वारा जारी जीवन गुणवत्ता सूचकांक 2019 में सर्वाधिक सुरक्षित शहरों के श्रेणी में सर्वोच्च स्थान पर है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर देख, इसका ऑप्शन नंबर डी जो है ना, चेन्नई। क्या है दोस्तों? चेन्नई इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि जुलाई 2016 में किस केंद्र शासित प्रदेश के विधानसभा परिसर को ले कार्बूजियर के वास्तुशिल्प कार्य के अनुलेखन के तहत यूनेस्को विश्व विरासत स्थल के रूप में घोषित किया गया था? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर दोस्तों चंडीगढ़। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 66 है कि दो धनात्मक पूर्णांकों का लघुत्तम समापवर्तक बड़ी संख्या के तीन गुने के बराबर है, तो छोटी संख्या और दोनों संख्याओं के महत्तम समापवर्तक का अंतर छः है, तो छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोगों को ये option number A correct answer होगा। देख लीजिए किस प्रकार बनाया गया, जो कि एलसीएम एचसीएफ से क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दोस्तों 67 है कि इनमें से कौन सी गैस हमारे वायुमंडल में 78% के हिस्से की गणना करती है और कई जीवन के आवश्यक अणुओं का हिस्सा भी करती है। तो दोस्तों 78% कौन सा है? नाइट्रोजन। क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। ऑक्सीजन कितना है दोस्तों? 21%। आर्गन कितना है? 0.9%। कार्बन डाइऑक्साइड कितना है दोस्तों? 0.03 से 0.04% तक है। देखिए कार्बन डाइऑक्साइड CO2 कितना है? 0.03 से 0.04, जो कि नाइट्रोजन वायुमंडल में कितना है? 78%, और ऑक्सीजन कितना है? 21%, आर्गन कितना है? 0.9%। चलिए अगला क्वेश्चन है कि हिना ने चक्रवृद्धि ब्याज की 8% वार्षिक दर पर दो वर्षों के लिए बीस हजार की धनराशि उधार ली, तो चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों इसका सूत्र होता है A is equal to P bracket में वन प्लस आर बटा हंड्रेड के पावर टी, यानी कितना समय। देख लीजिए जो कि दिया गया है दोस्तों बीस हज़ार का धनराशि है, वन प्लस रेट कितना है दोस्तों आठ परसेंट, आ समय कितना है दो वर्ष, आप लोग निकाल लीजिए। करेक्ट आंसर दोस्तों आ जाएगा तैंतीस सौ अट्ठाईस, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69 है कि भारत के पूर्वी तट पर स्थित इनमें से किस स्थान पर अंग्रेजों ने 1611 में अपना पहला कारखाना खोला था? तो 1611 में दोस्तों मसूलीपट्टनम में जो कि अंग्रेजों ने पहला कारखाना खोला था। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि x और y के बीच वह संबंध ज्ञात करें जिसे बिंदु x y छः दो और चार छः के समुद्र दोस्त है। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? Option number D, x minus two y बराबर माइनस थ्री। आप लोग देख लीजिए, हल कीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71 है कि यदि 330 पेंसिल को राजेश, सुरेश और चंदन के बीच क्रमशः एक अनुपात चार, दो अनुपात तीन, एक अनुपात तीन के अनुपात में वितरित किया गया है तो चंदन में कितनी पेंसिल मिली?
दोस्तों एक अनुपात चार, दो अनुपात तीन और एक अनुपात तीन। इसको सबसे पहले हम इसको फ्रैक्शन में दिया गया, इसको देखिए तो इसको ये ज्ञात करने के लिए इससे गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, तितरी का नौ हो गया। फिर इसको ज्ञात करने के लिए तीन और चार में गुणा करेंगे कितना हो गया, बारह हो गया। उसके बाद दोस्तों इसको गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, सबसे पहले ये इसे छोड़िए दोस्तों, ये दिया गया है एक बटा चार, दो बटा तीन और एक बटा तीन। सबसे पहले चार तीन तीन का एलसीएम निकाल लेंगे, उसके बाद आ जाएगा कितना, तीन अनुपात आठ अनुपात चार आ जाएगा, तीन अनुपात आठ अनुपात चार आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों टोटल कितना दिया गया है, तीन सौ तीस। संख्या कितना है दोस्तों, चार। किसका निकालना है, चंदन का, चार इंटू टोटल कितना है आठ, जो कि आठ चार बारह तीन पंद्रह। टोटल दिया गया तीस, संख्या कितने किसका निकालना है, चंदन का, बाटा पंद्रह से गुना कर देंगे, आ जाएगा correct answer option number C अट्ठासी। आप लोग देख लीजिए किस प्रकार बनाया गया। अगला क्वेश्चन है कि अमीषा किसी कार्य को स्वयं चौदह दिनों में पूरा कर सकती है, जबकि भाव्या इसी कार्य को अकेले पैंतीस दिनों में पूरा कर सकती है। इसी कार्य को वे चित्रा के साथ मिलकर छः दिनों में पूरा कर सकती है। चित्रा को अकेले किसी कार्य को पूरा करने में कितना दिन लगेगा? देखिए दोस्तों अमीषा जो है ना चौदह दिन में, जबकि भव्या बी कितना दिन में दोस्तों, पैंतीस दिन में। इसी कार्य को वे चित्रा के साथ मिलकर, यानी ए बी और सी, जो कि अब ये हो गया अमीषा, उसके बाद भव्या और उसके बाद चित्रा, तीनों मिलकर छः दिन में पूरा करते हैं। तो दोस्तों इसका एलसीएम निकालो, चौदह पैंतीस और छः का एलसीएम निकालो, उसके बाद हल कीजिए, करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो इसका बहत्तर का दोस्तों आप लोगों को कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवेंटी थ्री है कि इनमें से किसे राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाला तीसरा क्रिकेटर होने का गौरव प्राप्त हुआ? Option number D Virat Kohli को। चलिए जो कि दोस्तों दिया गया 2018 में। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है कि गोदाम 60 मीटर, 40 मीटर, 30 मीटर के माप के घनाभ के आकार में यदि एक बॉक्स का आयतन 0.8 मीटर क्यूब हो तो इसके कितने घनाभाकार बॉक्स रखे जा सकते हैं? तो दोस्तों जो कि 60 मीटर, 40 मीटर और 30 मीटर, ये जो घनाभ के आकार का है, तो घनाभ का आयतन कितना हो जाएगा, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई हो गया, और कितना का बनाना है दोस्तों 0.8 का। आप लोग भाग दीजिए, निकल जाएगा answer, correct answer option number C आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, तो दोस्तों दिया गया है जो कि ओपन डाइस है, जो कि ओपन पासा दिया गया, आप लोगों को बताना है कौन इसमें सही है। तो दोस्तों देखिए इसका ये होता है और इसका ये अपोजिट इसका ये होता है, फिर इसके अपोजिट ये होता है। तो आपको बताना है कि निम्नलिखित सीट का उपयोग करके नहीं बनाया जा सकता है। कौन दोस्तों नहीं बनाया जा सकता है? तो इसका दोस्तों करेक्ट आंसर है option number B. Option number B जो है ना कभी भी बनाया नहीं जा सकता है। ये जो है ये अपोजिट है तो ये एक साथ नहीं आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76 है कि एक भिन्न के अंश और हर का योग ग्यारह है, यदि अंश में एक घटाया जाए तो भिन्न एक बटा चार बराबर हो जाती है, तो भिन्न ज्ञात कीजिए। दोस्तों इसका correct answer option number B आएगा, जो कि इजी क्वेश्चन है, आप लोग बनाइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर देखते हैं 77 जो कि रीजनिंग से है। एक निश्चित कूट भाषा में ब्लैक को ये लिखा गया है, P N Z double S को किस प्रकार लिखा जाएगा? Correct answer option number A आएगा, स्मार्ट। चलिए अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 78 है कि इनमें से किसे 1 जुलाई 2017 को भारतीय संविधान के 101 के संशोधन के रूप में पेश किया गया? ऑप्शन नंबर बी वस्तु एवं सेवा कर। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों 79 दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा वह प्रोग्राम है जो उच्च स्तरीय भाषा में दिए गए प्रत्येक निर्देश को रूपांतरित करता है और अगले निर्देश पर जाने से पहले इसे निष्पादित करता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्टर, करेक्ट आंसर है इंटरप्रेटर। चलिए अगला क्वेश्चन है कि एक बर्तन, एक बर, एक देखिए एक बर्तन को भरने में 1.5 लीटर की क्षमता वाले गिलास से 15 गिलास दूध डाला जा, डालना पड़ता है। यदि प्रत्येक गिलास की क्षमता 0.5 लीटर हो तो उसी बर्तन को भरने के लिए कितने गिलासों की आवश्यकता होगी? आप लोग देख लीजिए किस प्रकार दोस्तों बनाया गया है। इसका correct answer option number D आएगा 45। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81 है कि उस मेट्रो रेल कॉरपोरेशन का नाम बताइए जिसे कचरे से ऊर्जा प्राप्त करने वाले संयंत्र से विद्युत प्राप्त करने वाले देश की पहली परियोजना होने का गौरव प्राप्त है। Option number C correct answer है दिल्ली मेट्रो। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82 है कि किस हार्मोन के स्राव के कारण हृदय की धड़कन एवं श्वसन दर में एक साथ वृद्धि होती है? ऑप्शन नंबर ए एड्रेन एड्रेनालाइन जो है ना कि इस हार्मोन के जो कि ये हार्मोन है जो कि इसके स्राव के कारण हृदय और धड़कन की जो श्वसन दर जो है ना वृद्धि होती है। चलिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसके द्वारा जारी state of the global climate report में पिछले चार वर्षों के दौरान समुद्री स्तर में रिकॉर्ड वृद्धि, वृद्धि और भूमि और समुद्र के ताप में अत्यधिक वृद्धि का खुलासा किया गया है? करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी आएगा, मौसम विज्ञान संगठन। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से मंत्रालय ने 2019 में वायु प्रदूषण पर एक थीम सॉन्ग हवा आने द लॉन्च किया है। कौन सा किया है दोस्तों?
तो इसका जो ऑप्शन नंबर ए है ना, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। चलिए इसका करेक्ट आंसर ये है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिया गया दोस्तों देखिए आठ भाई बहन जैसे कि L M N O P Q R और एस एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर केंद्र के से बाहर की ओर मुंह करके और दूसरे एक दूसरे के समान दूरी पर बैठे हैं, परंतु इसी क्रम में नहीं है। एस पी के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, एम एस के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है, आर और आर एम का निकट पड़ोसी है और एल के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, एन आर का निकटतम पड़ोसी है, ओ की पीठ एन की पीठ की ओर है, क्यू एल के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है, ओ के दाईं ओर ठीक बगल में कौन बैठा है। इसका correct answer option number A आएगा दोस्तों, पी आप लोग बनाइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 86 है। कुछ विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद के साथ वही संबंध जो दूसरे पद के पहले पद से है। तो आपको बताना है दोस्तों जिसको वर्ल्ड को इस प्रकार लिखा जाता है तो क्लाउड को किस प्रकार लिखा जाएगा, तो इसका कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 87 है, जो कि दोस्तों तालिका दिया गया है, देख लीजिए आप लोग, ईयर, रॉ मटेरियल जो कि इंटरेस्ट ऑफ ऑन लोन और सेल दिया गया है, जो किसी तालिका के हिसाब से दोस्तों आपको क्वेश्चन बनाना है। चलिए दी गई अवधि के दौरान कारखाने द्वारा चुकाए जाने वाले वार्षिक ब्याज की औसत राशि ज्ञात कीजिए। तो इसका correct answer option number B आएगा। डाटा देख लीजिए दोस्तों क्या बोला गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 88 है दोस्तों, G A R L I C को लिखा गया है 112, तो क्लॉक को किस प्रकार लिखा जाएगा? Correct answer option number A आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दिया गया है ये जो है ना चार्ट दिया गया है, आप लोग इसी के हिसाब से इसका आंसर देना है कि प्रत्येक जिले में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले जनसंख्या का प्रतिशत निम्न तालिका में दर्शाया गया। तो इसका आप लोग देख लीजिए क्या हो गए करेक्ट आंसर दोस्तों इसका जो कि ऑप्शन नंबर सी। देखिए वह यदि वर्ष 2017 में उत्तर पश्चिम जिले की जनसंख्या बावन हजार है तो उस वर्ष उत्तर पूर्व जिले की कितनी जनसंख्या गरीबी रेखा से नीचे है, जो कि इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 90 है कि उस शब्द का चयन करें जो निम्नलिखित समूह से संबंधित नहीं है, जैसे कि एल्युमिनियम, कॉपर, क्लोरीन और जिंक। ऑप्शन नंबर बी जो है क्लोरीन, क्लोरीन जो है इन तीन समूहों से अलग है, एल्युमिनियम, कॉपर और जिंक। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें दिया गया कथन दिया गया है, आपको पता बताना है कि कौन सा इसमें सही मैच कर रहा है, पालन कर रहा है। देखिए सभी पुरुष नश्वर है, फिलिप पुरुष है। देखिए सभी पुरुष नश्वर है और फिलिप जो है ना पुरुष है। आपको बताना है सभी नश्वर पुरुष है, फिलिप पुरुष नहीं है, फिलिप को नश्वर होना चाहिए, फिलिप ईश्वर न, न, नश्वर नहीं है। इसका correct answer option number C जो है ना फिलिप को नश्वर होना चाहिए, जो कि ये कथन पालन कर रहा है। चलिए आप लोग देख लीजिए किस प्रकार बनाया गया। चलिए अगला क्वेश्चन है रीजनिंग से है दोस्तों ये बताना है कि ये जो खाली स्थान इसके स्थान पर क्या आएगा। Correct answer option number C आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है को आपको बताना है कि 110, 91, 74, 59 और 46, उसके बाद क्वेश्चन मार्क दिया गया, क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा। चलिए इसका कमेंट बॉक्स में आप लोगों को आंसर बताना है 93 का। चलिए 94 है दोस्तों, ये रीजनिंग से दोस्तों X P C Q H T J Z K C R B और क्वेश्चन मार्क दिया गया, यहाँ क्या आएगा। इसका correct answer option number D आएगा, सॉरी डी आएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है उसी प्रकार रीजनिंग है दोस्तों, निश्चित कूट भाषा में सिलेबस को इस प्रकार लिखा जाता है, कहता कि बैकवर्ड को क्या लिख किस प्रकार लिखा जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए 96 है कि दिया गया ए बी सी डी और ई एक बेंच पर बैठे हैं, ए और बी एक दूसरे के बगल में बैठे हैं तथा सी और डी उसी तरह बैठे हैं, डी बेंच के बाईं ओर छोर पर बैठा है, ए केंद्र में बैठा है, ई बी के बगल में बैठा है, ए किस स्थिति में बैठा है। तो आप लोगों को बताना है कमेंट बॉक्स में आंसर, इसका कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। अगला क्वेश्चन दिया गया दोस्तों जो देखिए बारह आठ चार जीरो माइनस चार क्वेश्चन मार्क दिया गया है, तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा, correct answer option number C आएगा, माइनस एट। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कथन और धारणा दिया गया है कि जॉन ने अपने सहायक से कहा डाक को डाक पेटी में डाल दो। धारणा क्या है दोस्तों, सहायक को वह पता ज्ञात है जहां डाक भेजी जानी है, सहायक दोषों का पालन करेगा, आदेश सॉरी आदेशों का पालन करेगा। तो इसका जो ऑप्शन नंबर जो है ना डी है, केवल धारणा दो निहित करता है। चलिए अगला क्वेश्चन है जो कि दोस्तों रीजनिंग से आपको बताना है कि खाली स्थान पर, खाली स्थान के स्थान पर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है कि फ्रिज का संबंध ठंडा से है, तो आपको बताना है चार ऑप्शन में से कौन इसके अनुसार मैच कर रहा है। Correct answer option number B geyser गर्मी से। तो दोस्तों सौ क्वेश्चन कंप्लीट होता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।